जय श्री राधे, जय श्री कृष्णा, श्री सदगुरुवे नमः, श्री राधा कृष्णाभ्याम नमः। सभी समस्त संतों के चरणों में हमारा प्रणाम। आप सभी का हार्दिक वंदन, अभिवंदन, वंदन। जय श्री कृष्णा। श्रीमद् भागवत कथा के प्रथम दिवस के गोकर्ण उपाख्यान के आध्यात्मिक भाव का विश्राम कड़ी में आप सभी का हार्दिक अभिनंदन है। कथा श्रवण करने से क्या लाभ है, गोकर्ण जी महाराज जी समझाते हैं और अपने भाई धुंधकारी का कैसे कल्याण किए श्रीमद् भागवत कथा करके। यहाँ पर जो बांस में जो गांठ होते हैं, गोकर्ण जी महाराज उस गांठों का मतलब बताते हैं कि गांठ का मतलब बंधन होता है। तो उसका जो बंधन था वो ढीला हो गया। किनका? धुंधकारी जी महाराज, उनके जो भाई हैं। फिर दूसरे दिन की कथा में तीसरा गांठ और इस तरह से सात दिन पर्यंत कथा का श्रवण धुंधकारी के सातों गांठ फट गए। और कथा विराम कर जब गोकर्ण जी ने जयकारा लगाया तो गोकर्ण जी ने जयकारा आया, उसी समय उस बांस के पोल से धुंधकारी सशरीर प्रकट हो गए। बड़ा सुंदर स्वरूप है, प्रेत योनि से मुक्त होकर दिव्य रूप को प्राप्त हो गए हैं गोकर्ण जी, वो धुंधकारी जी महाराज। श्यामल शरीर है, पीताम्बर धारण किए हैं, तुलसी की माला गले में है, सर पे मुकुट धारण किए हुए हैं। धुंधकारी ने अपने भाई गोकर्ण जी को प्रणाम किया और बोला, भाई जी, ये प्रेत पीड़ा का नाश करने वाली श्रीमद् भागवत कथा धन्य है, इसका सप्ताह पारायण भी धन्य है। जिस प्रकार अग्नि जो होती है सूखी गीली छोटी मोटी से प्रकार की लकड़ियों को जलाकर भस्म कर देती है, उसी प्रकार से ये सप्ताह ज्ञान यज्ञ जो भागवत श्रीमद् भागवत कथा का श्रवण भी मन कर्म वचन द्वारा किए जाएं तो नए पुराने छोटे बड़े सही पापों को जलाकर भस्म कर देती है। जिस समय धुंधकारी यह कह रहे थे उसी समय आकाश से एक विमान उतरा। अब विमान केवल धुंधकारी के लिए था और कितने लोग सुन रहे थे, श्रोता बहुत थे, लेकिन विमान केवल धुंधकारी के लिए आया। ये देखे गोकर्ण जी ने विमान से विमान में विराजमान पार्षदों से बोले, यहाँ पे सभी ने एक साथ कथा श्रवण किया, फिर विमान एक आया और ये भेद कैसा है? तब पार्षदों ने कहा, श्रवणस्य विभेदेन फल भेदोत्र संस्थिता। महाराज, इस फल भेद का एक ही मुख्य कारण है, वह है कथा श्रवण में भेद। कथा सभी ने सुनी पर मनन किसी ने नहीं किया। मतलब कथा जब भी हम भागवत कथा या कोई भी कथा पंडाल में जाके सुनते हैं या शास्त्रों का अध्ययन करते हैं तो उसका चिंतन मनन करना पड़ता है।
मनन किसी ने नहीं महाराज, इसी कारण से एक साथ कथा सुनते हुए भी भेद हो गया। धुंधकारी ने सात दिन लगातार निराहार होकर कथा सुनी और मनन भी किया। अपने चित्त में बैठाकर, अपने चित्त में बैठाकर खूब चिंतन भी किया। इसीलिए आप द्वारा प्रेम से मन लगाकर कथा श्रवण करिए और उसका चिंतन करिए, तभी काम बनेगा। भागवत जी कथा वही स्थान वही वक्ता पे श्रोता तो अलग अलग है। भागवत जी कथा वही है, वही स्थान है, वही वक्ता, पर श्रोता तो अलग अलग है, तो भेद अलग तो होगा ही। महाराज, मुक्ति का मतलब मरना बिल्कुल नहीं है। मुक्ति का मतलब है आत्मबोध, आत्मज्ञान होना। अपनी आत्मा का ज्ञान जिसे जीवित ही हो गया, समझो वो मुक्त हो गया। और जिसे जीवित समय में आत्मज्ञान नहीं है, उसे पुनरपि जन्म पुनरपि मरणम पुनरपि जननी जठरे संयनम। नारद जी बोले, फिर क्या हुआ महाराज? सनक जी बोले, फिर गोकर्ण जी ने दोबारा श्रीमद् भागवत कथा ज्ञान यज्ञ का आयोजन श्रावण मास में किया और सभी ने प्रेम से कथा श्रवण की और सभी वैकुंठ लोक को प्राप्त हुए। इसलिए पूर्ण समर्पण और श्रद्धा भाव से कथा भागवत का चिंतन मनन श्रवण होना चाहिए। राधे। गोपन गोकर्ण जी महाराज आध्यात्मिक भाव पर विश्राम में कहते हैं, कथा के विश्राम में नारद जी बोले, महाराज कथा श्रवण का नियम क्या है? सनका आदि कहते हैं, सबसे पहले जब कथा श्रवण की इच्छा हो तो किसी श्रेष्ठ ब्राह्मण से मुहूर्त निकलवा लें। वैसे तो आषाढ़ और पूस का महीना वर्जित है, बाकी जिस दिन भी कथा का शुभारंभ हो वही दिन शुभ है, पर शुभ मुहूर्त में कथा श्रवण का फल अधिक मिलता है। कथा के लिए उत्तम स्थान चुनिए, बैठने की उत्तम व्यवस्था हो, देवताओं का आवाहन आवाहन पूजन वैदिक हो, दिव्य शोभा यात्रा निकाली जाए, मंदिरों का दर्शन करें, व्यास जी के अलावा पांच ब्राह्मण का वर्ण करें, जो विघ्नहर्ता भगवान गणेश श्री गणेश जी हैं उनका मंत्र का, द्वादश अक्षर मंत्र का, गीता जी का, विष्णु सहस्त्र नाम का, भागवत जी के मूल पाठ करें। कथा में नींद ना आए उसके लिए कथा के बीच में नाम संकीर्तन, संगीतमय भजन भी करते रहें। जय शब्दम नमः शब्दम शंख शब्दम चकारियत। नारद जी ने फिर पूछा, महाराज भागवत जी का नियम क्या है? कहते हैं, वैसे तो कथा व्रत धारण करके सुनना चाहिए, अर्थात निराहार। नारद जी बोले, तब तो हो गई कथा। सनका आदि बोले, तो फिर ऐसा करें, एक समय थोड़ा फला फलाहार ले लीजिए, ना चले तो थो, दोनों समय फलाहार ले लीजिए, और भी ना हो हो चले तो चारों समय फूल आहार ले लीजिए, फलाहार, पर कथा सुनिए।
कथा सुनने वाले को काम, क्रोध, लोभ, मोह से दूर रहना चाहिए। कामम क्रोधम मदम मानम मत्सरम लोभमेव च दम्भम मोहम तथा द्वेषम दूर्यच्च कथा व्रति। और वेद वैष्णव विप्राणम गुरु गोवरी गोवर्तिनाम तथा स्त्री राजमहाताम निंदा वर्जेदाह कथा व्रति। वेद पुराण वैष्णव विप्र गुरु गौसेवक राजा और स्त्री की निंदा न करें। सत्यम शौचम दयाम मौनम अजैव विनयम तथा उदार मानसम तद्वेदम कुर्यात्व कथाव्रती। कथा सुनने वाले को सत्य का, पवित्रता का और दया भाव धारण करना चाहिए। अधिक से अधिक मौन व्रत धारण करें। सरलता, विनय और उदारता का बर्ताव करना चाहिए। श्रद्धा भाव से कथा सुने और सुने हुए कथा का मनन करें। अंत में हवन और ब्राह्मण भोज कराएँ और दक्षिणा दें। सनकादि कहते हैं, नारद जी, इस प्रकार कथा श्रवण से मोक्ष द्वार खुल जाते हैं। श्रीमद् भागवत सप्ताह के सात दिन में श्रवण करना चाहिए। सात दिन इनका समय रखा गया है राधे कृपा से। ऐसे तो जीवन भर इसका स्वाध्याय चिंतन करना चाहिए। जब तक साँसें हैं तब तक शास्त्र का अध्ययन, सत्संग, श्रीमद् भागवत कथा का श्रवण करना चाहिए। लेकिन अनुष्ठान के रूप में जब कथा होती है तो सात दिन में इसे पूर्ण किया जाना चाहिए। और इस कथा को पूर्ण करने के लिए पाँच ब्राह्मणों का वर्ण होता है और वक्ता का चयन करना भी चाहिए। वक्ता कैसा हो, वक्ता भागवत की कथा किसके मुख से सुने, ये सभी चयन करना पड़ता है। मतलब वक्ता का चयन करना चाहिए, वक्ता कैसा हो, भागवत की कथा किसके मुख से सुने। श्री राधे। तो सूत जी कहते हैं, विरक्तो वैष्णवो विप्रो, विरक्त हो, वैष्णव हो और ब्राह्मण हो। वेद शास्त्र विशुद्ध कृत, जिसने शुद्ध रूप से वेद शास्त्र का अध्ययन किया हो, वैदिक परंपरा से ज्ञान प्राप्त हो, दृष्टांत कुशलो धीरा, जिसके अंदर समझाने की क्षमता हो, अनेक प्रकार के दृष्टांत उदाहरण के द्वारा बात को, तत्वों को श्रोताओं के हृदय में उतार सके, ऐसे वक्ता के द्वारा कथा को श्रवण करना चाहिए। और जो अनेक धर्म में फंसा हो उनसे कथा नहीं सुननी चाहिए। अनेक धर्म विभ्रांता का मतलब जिसको एक धर्म में निष्ठा ना हो गए हो, गंगा किनारे गंगादास, यमुना किनारे गए तो जमुना दास, ऐसे सिद्धांत विहीन प्राणी से कभी कथा श्रवण का फल प्राप्त नहीं होता है।
ना जो पाखंडवादी है, उनमें भी, उनसे भी कथा नहीं सुननी चाहिए। सुख शास्त्र तो ऐसे व्यक्ति से श्रवण करना चाहिए जो वेद आदि शास्त्रों का अनुभव कर सके और वेद आदि शास्त्रों का आपको अनुभव बता सके। ऐसे विद्वान पुरुष के द्वारा, ब्राह्मण के द्वारा भागवत की कथा श्रवण करनी चाहिए और सात दिन में जब कथा पूर्ण हो जाए तो हवन करना चाहिए, हवन कर्म करना चाहिए। अगर निष्काम भाव से कथा श्रवण कर रहे हैं तो हवन करने की भी आवश्यकता नहीं है। गीता पाठ और विष्णु सहस्त्र नाम के पाठ से ही उसकी पूर्ति हो जाती है। और अंत में भागवत की पोथी को सुंदर वस्त्र में रख करके आचार्य को, ब्राह्मण को दान करना चाहिए। इस प्रकार से विधि पूर्वक सात दिन तक जो कथा श्रवण करता है, वह समस्त पापों से मुक्त हो जाता है। ये सुन नारद जी गदगद हो गए। तभी वहाँ पर भागवत व्रती श्री सुखदेव जी पधारे। सभी ने स्वागत किया। शुक्राचार्य जी बोले, श्रीमद् भागवतम पुराण तिलकम यद वैष्णवानां धनम यस्मिन् पार महंसैमेव ममलं ज्ञानं परं गीयते। यत्र ज्ञान विराग भक्ति सहितं नैष्कर्म्यार्मा विषकृतं। तच्च शृण्वन् प्रपठन प्रपठन विचारण परो भक्तया। विमुच्ये नरः विमुच्ये नरः। यह भागवत कथा तो पुराणों का तिलक है, जैसे वर्णों में ब्राह्मण तिलक है और यह हम वैष्णवों का धन है। परम हंसों के प्राप्त विशुद्ध ज्ञान का ही वर्ण किया गया है। ज्ञान, वैराग्य, भक्ति के सहित निवृत्ति मार्ग को प्रकाशित किया गया है। जो पुरुष भक्ति पूर्वक इसके शरण पठन और मनन में तत्पर रहता है, वो मुक्त हो जाता है। सूत जी कहते हैं, सौनक जी, शुक्राचार्य जी इस प्रकार भागवत जी का गुणगान कर ही रहे थे कि तभी उस सभा के बीच में प्रहलाद, बलि, उद्धव और अर्जुन आदि पार्षदों के सहित भगवान नारायण प्रकट हो गए। नारद जी ने भगवान नारायण का पूजन किया और एक स्वर्ण सिंहासन पे आसन दिया और उनके सन्मुख कीर्तन आरंभ कर दिए।
चोद्धवः काश्यधारी वीणाधारी सुरऋषिः। स्वरकुशलतया राग कर्तार्जुनोऽभूत् इन्द्रो वादीन मृदङ्गं जय जय शुक्राः कीर्तने ये कुमारा। यत्राग्रे भाववक्ता सरस रचनया व्यासपुत्रो बभूव। अब जो है श्रीमद् भागवत कथा के अगली कड़ी में श्रीमन्नारायण नारायण नारायण लक्ष्मी नारायण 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 भजमन नारायण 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 लक्ष्मी नारायण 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 लक्ष्मी नारायण नारायण नारायण। राधे किशोरी दया करो, श्यामा लाडली दया करो। यत्र अग्रे कीर्तने तरलगतितया प्रहलाद तालधारी उद्धवः काश्यधारी सुरऋषिः वीणाधारी स्वरकुशलतया रागकर्ता अर्जुनः अभूत इन्द्रः मृदंगम अवाधीत ते कुमारः जय जय शुकरः व्यासपुत्रः सरसर सर सरस रचनया भाववक्ता बभू। अब अगली कड़ी में श्रीमद् भागवत कथा के दूसरे दिवस की कथा श्री राधा रानी कृपा से अगली कड़ी में। तब तक के लिए जय श्री राधे, जय श्री कृष्ण। भाव नहीं मेरा जानू कोई साधना, मैं हूँ मलिन मती जानू न आराधना। हे राधिके हे राधिके हे राधिके हे राधिके।